आप सभी का home science classes में स्वागत है। यह हमारा प्रैक्टिस सीरीज़ चल रहा है जिसमें हमारा ट्वेंटी क्वेश्चन हो गए थे। अब तो आज हाँ, इस वीडियो में हम ट्वेंटी फर्स्ट से स्टार्ट करेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें आपके सारे टेक्सटाइल के हो या फूड न्यूट्रिशन से रिलेटेड सारे क्वेश्चन आपको इसमें मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, भोजन को छूने से पूर्व एवं पश्चात हाथ धोने चाहिए। तो जब हम भोजन करते हैं तो उससे पहले हमें हाथ धोना चाहिए या खाने के बाद हाथ धोना चाहिए? तो इनमें से किससे धोना चाहिए? मिट्टी से धोना चाहिए? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। राख से धोना चाहिए, इससे भी हाथ और गंदे हो जाएंगे। या पानी से धोना चाहिए? सिर्फ पानी से तो नहीं धोना चाहिए, साबुन से धोना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। फिर आता हमारा, राष्ट्रीय पोषण संस्थान की स्थापना कब तथा कहाँ हुई है? तो जो राष्ट्रीय पोषण संस्थान है उसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। और ये कहाँ पे हुई थी? ये लखनऊ में की गई थी, ठीक है, लखनऊ में की गई थी उन्नीस सौ उनसठ में लखनऊ में की गई थी। तो यहाँ पे देखिए लखनऊ उन्नीस सौ उनसठ में की गई थी इसकी राष्ट्रीय पोषण संस्थान की। फिर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है हमारा, अत्यधिक श्रम करने वाले को प्रति घंटा प्रति घंटे निम्नलिखित कैलोरी की आवश्यकता होती है। तो जो अत्यधिक श्रम करता है, ठीक है, तो उसका घंटे के अनुसार कितनी कैलोरी की आवश्यकता होनी चाहिए? तो उसे कम से कम डेढ़ सौ से तीन सौ अतिरिक्त कैलोरी की आवश्यकता होती है, क्योंकि वो बहुत अधिक परिश्रम कर रहा है। जैसे कोई मजदूर हो गया, तो इन सबको ना डेढ़ सौ से तीन सौ कैलोरी एक्स्ट्रा चाहिए होती है। नेक्स्ट है हमारा, नरम जल में किसकी मात्रा कम होती है? तो उसमें आप जो नरम जल होता है, ठीक है, तो उसमें नमक की मात्रा कम होती है। कठोर जल में नमक की मात्रा अधिक होती है। जैसे समुद्र में जो पानी पाया जाता है उसमें क्या होता है, उसमें नमक की मात्रा ज़्यादा होती है, ठीक है। तो कठोर जल में नमक की मात्रा ज़्यादा होगी और जो नरम जल है, ठीक है, उसमें नमक की मात्रा कम होगी। ये हमारा पीने योग्य पानी होता है। भोजन दूषित नहीं होते हैं, तो इसमें पूछा भोजन कैसे दूषित नहीं होते, तो ऑप्शन देखिए, बैक्टीरिया के द्वारा, तो बैक्टीरिया के द्वारा क्या होता है, भोजन तो दूषित हो जाता है, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। फफूंदी के द्वारा, इससे भी भोजन दूषित हो जाते हैं, ये भी ऑप्शन हमारा गलत हो गया। फिर हमारा खमीर के द्वारा, और नेक्स्ट है डी, भोजन तैयार करने में स्वच्छता द्वारा।
तो खमीर द्वारा भी भोजन दूषित होता है, जो हमारा ऑप्शन डी है, भोजन तैयार करने में स्वच्छता के द्वारा भोजन दूषित नहीं होता। भोजन को हम स्वच्छता के कारण पकाएंगे तो क्या वो दूषित होगा? बिल्कुल भी नहीं। तो ऑप्शन हमारा डी बिल्कुल सही है। तो आप जब भी क्वेश्चन किया करें, एग्जाम में कभी कोई क्वेश्चन आता है तो जैसे कि आपको उसका आंसर नहीं पता तो पहले एक एक करके उसको हटाते जाइए। बैक्टीरिया है नहीं, फफूंदी भी नहीं, खमीर भी नहीं, तो कौन बचा? डी। ऐसे जो क्वेश्चन में आपको डाउट हो तो आप पहले ऐसे जो आपको पता है कि ये नहीं हो सकता उसको पहले हटाएं। फिर आता हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा खाद्य और कृषि संगठन, जिसका शॉर्ट फॉर्म क्या है? एफ ए ओ, ठीक है। की स्थापना आ, की गई, इसकी स्थापना कब की गई है? इसकी स्थापना 1945 में की गई थी। ठीक है? खाद्य और कृषि संगठन की स्थापना 1945 में की गई थी, ठीक है, याद रखिएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, टमाटर, हरी सब्जियां, आंवला, नींबू, नारंगी, गाजर, प्याज, सेब, अमरूद, शलजम, अंकुरित अनाज आदि में पाए जाते हैं। तो इन, इन सभी सब्जियों फलों में क्या पाया जाता है? तो एक चीज कॉमन है, इसमें सबसे ज़्यादा हमें विटामिन सी पाया जाता है, क्योंकि आप यहाँ पे देखिए आंवला, नींबू, नारंगी, ठीक है, हाँ, इसमें क्या होता है सबसे ज़्यादा सी है, तो ये टमाटर में भी सी पाया जाता है। तो आप ज़्यादातर देखिए वो सारे फूल, वो सारे फल और सब्जियां जिसमें विटामिन सी पाया जाता है। तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है, मधुमेह में किस प्रकार का आहार देना चाहिए? तो जिसे डायबिटीज़ है तो उसको कैसा आहार देना चाहिए? इसमें दिया ऑप्शंस इसमें है न्यून शर्करा युक्त आहार देना चाहिए, अधिक रेशे युक्त आहार देना चाहिए, या उच्च प्रोटीन युक्त आहार देना चाहिए, या फिर न्यून प्रोटीन युक्त आहार देना चाहिए। तो जैसे कि जिसे मधुमेह है तो उसमें क्या होता है, इंसुलिन के आ, कम स्रावन के कारण ही होता है ना मधुमेह। तो इसमें क्या करना चाहिए, इसमें न्यून शर्करा युक्त आहार देना चाहिए कि ज़्यादा उसमें शर्करा ना हो, ग्लूकोज ज़्यादा ना बने, नहीं तो क्या होगा वो ग्लूकोज ब्लड में बढ़ जाएगा और मधुमेह बढ़ जाएगा, ठीक है, उसमें और उसको पेशेंट जो होता है मरीज, उसका खतरा होता है फिर, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा फलों एवं सब्जियों के पकने के लिए पकने की क्रिया के लिए निम्न से कौन निम्न में से कौन जिम्मेदार है? तो जब जो फलों सब्जियों को पकाता है वो कौन पकाता है? तो वो इनमें से देखिए एंजाइम जो होता है वो फलों सब्जियों को पका देता है, ठीक है, पकने की क्रिया एंजाइम के द्वारा होती है। नेक्स्ट है, खाद्य पदार्थों का मानक चिन्ह है, जो खाद्य पदार्थों का इनमें से कौन सा मानक चिन्ह है? तो वो है ई पी ओ, ठीक है, ये खाद्य पदार्थ मानक का चिन्ह है। तो आज के ट्वेंटी क्वेश्चन हो गए हैं, कल आ, कल थर्टी, ठीक है, पहले हुआ हमारा, ठीक है, ट्वेंटी क्वेश्चन, आज के ट्वेंटी क्वेश्चन हो गए, कल से हमारा थर्टी फर्स्ट से स्टार्ट होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट होगा, ठीक है। तो चलिए आज का वीडियो इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।